हेलो प्यारे विदार्तियों समाकेड में की यूटूब चलने पर आपका हार्दिक स्वागत है आज हम बात करें वर्क्षिट नंबर 41 की यानि जानेंगे इनके आंसर को किस तरीके से करना है अगर आपने अभी तक चनलन को सब्सक्राइब नहीं के तो प्ली चनलन को सब्सक्राइब जरूर करें शुरूरात करते हैं अपको जो इंस्ट्रक्शन जो दिये गए हैं उनको अच्छे से सुनना है और उसके बाद में उसके अपना रिस्पॉंस है उत्तर है वो देना है योर टीचर विल रीड दा फॉलोविंग कमांड्स आपको अपने आपके टीचर क्या देंगे कुछ कमांड्स देंगे बाद करने कुछ जोड़ से बोल कर आपको बताएंगे and write in cracked boxes और आपको जो sentence बोले या जो word बोले उसको आपको cracked box में लिखना है add more from your side यानि आपके पास कुछ यानि sentence दे रखें जैसे first है speak when they are used form a circle open your book fold your hands please be seated stop writing sit a line wash the plates properly clean the board do not waste food or wet for your turn अब आपको यानि यहां पे कुछ आपको activities दिखाई दे रही है जैसे यह है in classroom यह है during assembly यह है during midday meal यह है यह तो classroom का दरस्य है यह आपकी assembly है यानि जैसे बाल सभा या परातना सभा होती है यह आपके खाने का समय है आपको बताना है इन में से कौन सा किस में आएगा जैसे form a circle यह आएगा assembly में open your book यह आएगा classroom में fold your hands आपका आएगा assembly में please be seated आपका आएगा classroom में stop writing यहनि कहां पे होती है classroom में sit in line यह लाइन में बेठो यह होती है assembly में wash the plates properly यह होता है midday meal में clean the board होता है classroom में do not waste food यहनि midday meal में wait for your turn यह होता है assembly में इस तरिके से आपको बताने है कि कौन सा कहां पे आएगा जैसे in classroom में कौन कौन से होंगे open your book यहनि book हो लो stop writing यहनि लिखना बंद करो please be seated यहनि अच्छे से बैठो clean the board और क्या करो board को साफ करो फिर during assembly में आएगा form a circle fold your hands अपने हाथों को fold करो wait for your turn यहनि अपनी बारी का इंज़ार करो फिर midday meal में sit in line यहनि line में बैठ जाओ सी दे wash the plates properly यहनि जो plates है उनको अच्छे से साफ करो do not waste food और खाना waste मत करो तो इस तरीके से आपको क्या करना है इनको इनके करम के according यहनि रखना है I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा Thank you